दोस्तों, आज आपको इस वीडियो में Ravish Kumar की पूरी हिस्ट्री बताएंगे। Ravish Kumar का NDTV के साथ ढाई दशक का सफर खत्म हो गया है। वो NDTV इंडिया में ग्रुप एडिटर के पद पर कार्यरत थे। बुधवार को उन्होंने इस्तीफा देकर चैनल के साथ अपने सभी रिश्ते खत्म कर लिए हैं। इससे पहले NDTV के संस्थापक प्रणय रॉय और राधिका रॉय ने चैनल के promoter group RRPR holding private limited के डायरेक्टर पद से इस्तीफा दिया था। NDTV में Ravish Kumar द्वारा दी गई जनपक्षधर पत्रकारिता को आज याद किया जा रहा है। Ravish Kumar को शुरुआती प्रसिद्धि रवीश की रिपोर्ट से मिली थी, जिसमें वो गरीब, मजदूर और हाशिए लोगों को मुद्दा उठाते थे। हालांकि Ravish Kumar के लिए भी रिपोर्टिंग तक पहुंचने का सफर आसान नहीं था। NDTV में उन्होंने पत्र छांटने के काम से शुरुआत की थी। Ravish Kumar बिहार के मोतिहारी से दिल्ली में इतिहास की पढ़ाई करने पहुंचे थे। उनका दाखिला देशबंधु कॉलेज में हुआ था। उन्होंने खुद कई इंटरव्यू में बताया है कि वो पढ़ाई में औसत थे, लेकिन लिखने में उनकी रुचि थी। उनके कई शिक्षकों में से एक अनिल सेठी ने उन्हें पत्रकारिता में जाने का सुझाव दिया था। हालांकि वो इतिहास से प्रेम करते थे, लेकिन डरते थे कि इतिहास में शोध कार्य कैसे करेंगे। चूंकि Ravish Kumar हिंदी माध्यम से पढ़े थे, इसलिए उन्हें लगता था कि उन्हें एकेडमिक्स में नौकरी नहीं मिलेगी। वो सोचते थे कि हिंदी में शोध और लेखन कर कैसे आगे बढ़ पाऊंगा, ऑक्सफोर्ड कैम्ब्रिज में हिंदी में आवेदन कैसे करूंगा। इसके बाद Ravish Kumar कुछ समय के लिए आईआईएमसी गए, लेकिन पाठ्यक्रम समझ न आने की वजह से बीच में ही छोड़कर वापस आना पड़ा। Ravish Kumar अपने एक इंटरव्यू में बताते हैं कि वो दौर उनके लिए बेचैन करने वाला था, क्योंकि वो तय नहीं कर पा रहे थे कि उन्हें क्या करना है। इसी दौरान उन्हें मंगलेश डबराल ने कुछ फ्रीलांस काम दिया। उन्होंने उन्नीस सौ चौरानवे से उन्नीस सौ पचानवे के पुस्तक मेले में पैसों के लिए न्यूज़ लेटर निकाला। साल उन्नीस सौ छियानवे में Ravish Kumar को पता चला कि NDTV में एक डेली जॉब है। आउटलुक को दिए गए इंटरव्यू में Ravish Kumar बताते हैं कि वहां उन्हें चिट्ठी छांटने का काम मिला था। तब डीडी पर गुड मॉर्निंग इंडिया नामक एक शो आया करता था। Ravish Kumar इसी शो के लिए आने वाले पत्रों को अलग करने का काम करते थे। पांच महीने ये नौकरी करने के बाद Ravish Kumar ने एमफिल में दाखिला लिया ले लिया, लेकिन वो अब इतिहास से अधिक पत्रकारिता में रुचि लेने लगे थे, इसलिए वो फिर NDTV में पहुंच गए। वहां उन्हें अनुवादक की नौकरी मिल गई। जब NDTV इंडिया लॉन्च हुआ तो उन्हें डेस्क का काम दिया गया। डेस्क पर काम करने के दौरान Ravish Kumar को एक दिन NDTV की को फाउंडर राधिका रॉय का ईमेल आया। रवीश बताते हैं कि एक दिन राधिका रॉय ने मेल लिखकर मुझसे पूछा कि क्या मैं रिपोर्टिंग करना चाहता हूं। मुझे याद है कि मैंने महमूद फारूकी से अपनी ओर से ईमेल का जवाब लिखवाया था। मुझे डर था कि कहीं वो मेरी खराब अंग्रेजी की वजह से अपना फैसला रद्द न कर दें। बता दें कि Ravish Kumar कई बार ये बता चुके हैं कि उन्हें बहुत अच्छी अंग्रेजी नहीं आती है। Ravish Kumar बताते हैं कि जब उन्होंने रिपोर्टिंग शुरू की तब ये तय हो चुका था कि बड़े बीट पर कौन कौन से हैं। कश्मीर, संसद, अपराध, राजनीति जैसे बीट पर पहले से स्थापित लोग काम कर रहे थे। आउटलुक को Ravish Kumar की रिपोर्ट की शुरुआत की कहानी बताते हुए वो कहते हैं कि मैं हर शनिवार और रविवार को दिल्ली में बस में घूमने लगा और अपने विचारों को डायरी में लिखने लगा। मैं भजनपुरा और गोविंदपुरी की गलियों में घूमता था। उन छवियों और ध्वनियों को भी मुख्यधारा की मीडिया में जगह नहीं मिल पाया था, इसलिए मैंने उन सभी अनुभवों में डुबकी लगाकर कहानियां निकालना शुरू कर दिया था।